पहुंचाना है। यही काम आज असम के रहने वाले Sikari Tissau बहुत ही लगन के साथ कर रहे हैं। Karbi Anglong जिले के Sikari Tissau जी पिछले 20 सालों से Karbi भाषा का डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं। किसी जमाने में, किसी युग में Karbi आदिवासी भाई बहनों की भाषा Karbi आज मुख्य धारा से गायब हो रही है। श्रीमान Sikari Tissau जी ने तय किया था कि अपनी इस पहचान को वो बचाएंगे और आज उनके प्रयासों से Karbi भाषा की काफी जानकारी डॉक्यूमेंटेड हो गई है। उन्हें अपने इन प्रयासों के लिए कई जगह प्रशंसा भी मिली है और अवार्ड भी मिले हैं। मन की बात के द्वारा श्रीमान Sikari Tissau जी को मैं तो बधाई देता ही हूँ, लेकिन देश के कई कोने में इस प्रकार से कई साधक होंगे जो एक काम लेकर के खपते रहते होंगे। मैं उन सबको भी बधाई देता हूँ। मेरे प्यारे देशवासियो, कोई भी नई शुरुआत यानी न्यू बिगिनिंग हमेशा बहुत खास होती है। न्यू बिगिनिंग का मतलब होता है न्यू पॉसिबिलिटीज, नए प्रयास और नए प्रयासों का अर्थ है नई ऊर्जा और नया जोश। यही कारण है कि अलगअलग राज्यों और क्षेत्रों में एवं विविधता से भरी हमारी संस्कृति में किसी भी शुरुआत को उत्सव के तौर पर मनाने की परंपरा ही रही है और ये समय नई शुरुआत और नए उत्सवों के आगमन का है। होली भी तो बसंत को उत्सव के तौर पर ही मनाने की एक परंपरा है। जिस समय हम रंगों के साथ होली मना रहे होते हैं, उसी समय बसंत भी हमारे चारों ओर नए रंग बिखेर रहा होता है। इसी समय फूलों का खिलना शुरू होता है और प्रकृति जीवंत हो उठती है। देश के अलगअलग क्षेत्रों में जल्द ही नया साल भी।